दोस्तों आप अपने photos, document को कुछ ऐसी जगा पर रखना चाहते हैं जहां से कि आप दुनिया की किसी भी कोने में हो या फिर आप कहीं भी हो आप अपने document को access कर सकें, अपने photos को download कर सकें चाहे हो किसी भी computer system या फिर किसी भी phone में तो आपको पता हो तो बहुत सारे cloud application इस समय available है जिनका इस्तेमाल storage के लिए किया जाता है और ये applications फिरी होते हैं लगबग लगबग लेकिन इसमें से काफी सारी application हैं जिसमें की security system उतना अच्छा नहीं होता तो उससे आपकी data की चोरी होने की संभावना रहती है लेकिन इस वीडियो में मैं आपको google drive के बारे बताने वाला हूँ आपका अगर android phone है तो आपके phone में पहले से google drive install होगा आप उसको कई बार देखेंगे लेकिन आपने उसका इस्तेमाल अभी तक नहीं किया है इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर से उस application का इस्तेमाल करना जरूर चाहेंगे क्योंकि इस में आपको 15GV तक का storage frame दिया जाता है और अगर आप इससे ज़्यादा storage लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप उस storage को buy कर सकते हैं यह आसान तरीके से तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि आप इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं मेरा नाम है सुभम और आपका मेरे चैनल के एक नए और फ्रिश कमाल ध्यावाल वीडियो में फिर से बहुत-बहुत सवागत है अगर आपका कोई स्मार्ट फोन है तो आपके फोन में गूगल ड्राइब पहले से install होगा जैसे का आप देख पारें मेरे फोन में पहले से install है तो इसको यहां पे सिंपल इससे आपको उपन कर लेना है इस तरह से उपन करते ही एक कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको शो होगा जिसमें कि आप देख पा रहे हैं सबसे उपर सर्च बार जिसमें सी कि आप अगर किसी फोटो या वीडियो को रिनेम करके रखे हैं तो आप यहां से उसको आसान तरीके से सर्च कर सकते हैं और यहां पर नीचे आप देख पा रहे हैं गेटिंग स्ट्रीम लिखा हुआ है और उसके नीचे आपको चार ओप्शन दिख रहे हैं और उसके उपर आपको एक प्लस का आइकन दिख रहा है तो इसी प्लस के आइकन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप आप देख पा रह अगलर दो कर लिता हूँ तो मैंने यहांपर कर लिया देख पार रहे हैं अभी यहां पे अपलोड वह शुकी है अब मैं इन यह कहीं से भी इनको access कर सकता हूं इन्हें देख सकता हूं जैसे आप देख पा रहे हैं इनको अब मैं दुनिया के किसी भी कोने से अपना बस email id लॉग इन करके इन फोटोस को access कर सकता हूं डाउनलोड कर सकता हूं या फिर किसी को share भी कर सकता हूं तो आप उस three dot पे click करेंगे त इसमें से कि आप इसको rename कर सकते हैं किसे एक्षा share कर सकते हैं तो share करने के लिए सबसे ऊपर यह option आता है share तो यहां पी बस आपको उस इंसान का email id डाल देना हैं जिसको आप पर शेयर करना चाहते हैं और यहां से send कर देना है और फोटोस उसके email id पर पहुंच जाएगा दो आप अपने कुछ अफ्लोट किया है तो यहां पर आपको ने कुछ देखा सकते हैं अपने हैं इस चार पर ख्यक्डjudd दोस्तों यह जो साइड में उसकी श्टार के बगल में option दिया हुई जिसमें की दो face की तरह बना हुआ है इससे आपको अगर किसी ने कोई photo या फिर कोई वीडियो आपके पास किसी ने email किया है तो वो आपको यहां पर show होता है और दोस्तों अगर बात करें ऊपर के ओ जो त्री डॉट पर जब आप के लिक करेंगे तो यहां से अपने सेटिंग्स को देख पाएंगे आपने इसनल ट्रीपॉंस से फोटो अप्लोड किये हैं आप offline में आप कौन से आपने रखा हुआ है बंड जो किया है नॉटिविएश तो यहां पाले 15 GB तो बिल्कुल फ्री है उसके बाद यहां पे 100 GB दिया हुआ है जिसके लिए आपको मंतली 130 रुपए देना पड़ेगा यह फिर आप इसको यह लिक कभी ले सकते हैं जिसमें कि आपको 1300 रुपए देना पड़ेगा तो ऐसे आप इसको खरीज सकते हैं अग अगर अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर भी कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं या फिए पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाएकि को मैं इसे तरह की वीड